नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जानेंगे मात्र 10 मिनट तक हर रोज क्यों नाखून को आपस में रगड़ना चाहिए। वैसे तो ये एक बहुत ही प्राचीन योग है और इसके बहुत सारे लाभ हैं। साथ ही साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आपके बालों की समस्या को जड़ से समाप्त करने के लिए पूर्णतः इस वीडियो में उपाय जानेंगे हम सभी। बालों की समस्या ऐसी है कि आजकल बहुत कम उम्र में लोगों के बाल या तो सफ़ेद होने लग रहे हैं या फिर बाल गिरने लग रहे हैं। और कौन ऐसा इंसान है जिसको ऐसा नहीं चाहिए कि उनके बाल बहुत सुंदर हों और जब भी वो चाहें तो वो सुंदर दिखें, बड़े हों, लंबे हों और झड़े ना। ऐसा होता नहीं है पर, क्योंकि आज खान पान ऐसा हो गया है, आज के डेट में रहन सहन ऐसा हो गया है, इतनी उल्टी पुल्टी चीज़ें आने लग गई हैं, केमिकल्स का इस्तेमाल बालों पर बढ़ गया है, इस वजह से गंजेपन की समस्या सबसे पहले आने लगी है। तो झड़ते बालों को रोकने के लिए, साथ ही साथ बालों की सही ग्रोथ के लिए, सही कलर के लिए हमें क्या करना चाहिए पूर्णतः इस वीडियो में समझेंगे। अगर आप अंत तक बने रहेंगे तो शर्तिया आप अपने बालों की केयर बहुत अच्छे से कर पाएंगे। सबसे पहले तो जानते हैं बालों के झड़ने की वजह क्या है, क्योंकि वजह जानेंगे तभी हम उसे रोक सकते हैं, फिर उन्हें नया ला सकते हैं। अगर आप सही खान पान नहीं खा रहे हैं और सिर्फ बाहर का खाना खाते हैं तो आपके बाल गिरने शुरू हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप गलत शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं तो इससे भी आपके बाल गिरेंगे। अगर गलत केमिकल का इस्तेमाल बालों पर करने लगे हैं तो भी आपके बालों को क्षति पहुंचना लाजमी है। खून का बहाव रुक जाता है, इसी वजह से ब्लड जो है सर्कुलेट नहीं हो पाता है, आपके बाल गिरने लग जाते हैं। तो बाल झड़ना कैसे रोक सकते हैं आप? वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं, पर आज हम आपको एक ऐसे तरीके के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि बहुत कम लोगों को पता है। हमारे प्राचीन योग ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है। यदि आप अपने दोनों हाथों के नाखूनों को आपस में कुछ देर यानी कि रोजाना फुर्सत के समय में, ध्यान रखें ये नहीं कि आप जब काम कर रहे हैं तभी करना है, फुर्सत के समय में लगभग 10 से 15 मिनट तक रगड़ते हैं आपस में तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपको जान करके हैरानी होगी कि ये एक योग है, जी हाँ, जो कई सालों से चला आ रहा है। पहले लोग इसका इस्तेमाल करते थे, अब धीरे-धीरे हम इसके उपयोगिता को समझ नहीं पा रहे हैं, अन्यथा हम भी इसका इस्तेमाल ज़रूर करेंगे। इससे आपके बालों तक रक्त का बहाव जो होता है वो तेज हो जाता है, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन बालों के आसपास बढ़ जाता है। आपके बाल इसकी वजह से स्वस्थ रहते हैं। इससे गंजापन दूर होता है, जोड़ों से नए बाल तक फूटने लगते हैं, कम उम्र में सफ़ेद बालों से बचा जा सकता है। यह मानसिक तनाव को भी दूर करता है। यह महिला और पुरुष दोनों के लिए बराबर यानी कि इक्वली फायदेमंद है। सबसे अच्छी बात इसकी यह है। इसके अलावा अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा पौष्टिक चीज़ों को शामिल करना भी बहुत ज़रूरी है। यह क्रिया आप जब भी फुर्सत के पल हों तभी करें, लेकिन इसके साथ साथ आपको कुछ और बातों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ केवल बालों को रगड़ने से आपके बाल स्वस्थ नहीं रह सकते हैं। उसके साथ साथ कुछ और बातों का ध्यान रखना होगा। खास करके अगर आपके बाल गिरने लगे हैं तो प्याज के पेस्ट का इस्तेमाल कीजिए। कुछ दिनों तक नहाने से एक से दो घंटा पहले या डेढ़ घंटा पहले रोजाना सिर में प्याज का पेस्ट लगा लीजिए। इससे सफ़ेद बाल काले होंगे और बाल आपके लंबे होने लगेंगे। बाल अगर गिर रहे हैं तो रुक जाएंगे गिरने और नए बाल भी निकलते हैं इससे। या फिर अगर ये नहीं है तो कच्चे पपीते का पेस्ट लगाइए। सप्ताह में कम से कम तीन दिन दस मिनट कच्चे पपीते का पेस्ट लगा करके जरूर छोड़ना चाहिए। इससे बाल नहीं झड़ेंगे, डैंड्रफ भी नहीं होंगे और बाल आपके सफ़ेद नहीं होंगे। सफ़ेद जो हो गए हैं वो काले होने लगेंगे, पोषण पूर्णतः मिल जाएगा आपके बालों को। अगर ये भी नहीं है तो भृंगराज और अश्वगंधा के साथ नारियल तेल का प्रयोग कीजिए। भृंगराज और अश्वगंधा की जड़ें बालों के लिए वरदान के समान होती हैं। इनका पेस्ट नारियल के तेल के साथ बालों की जड़ों में लगाना चाहिए और एक घंटे के बाद कुनकुने पानी से अच्छी तरह से बालों को धोना चाहिए। इससे बाल काले होते हैं। अगर ये भी नहीं है आपके पास तो मान लीजिए आपको किस चीज़ का प्रयोग करना पड़ेगा, फिर नींबू और आंवले का प्रयोग कर लीजिए। जी हाँ, नींबू के रस में आंवला पाउडर मिला दीजिए, उसे सिर पर लगाने के बाद छोड़ दीजिए, सूखने दीजिए, सूखने के बाद धो लीजिए आप हल्के हाथों से। इससे सफ़ेद बाल भी काले होने लगते हैं। या फिर गाय का शुद्ध देसी घी भी आप प्रयोग कर सकते हैं। प्रतिदिन गाय का शुद्ध देसी घी से सिर की मालिश कर लीजिए और इसका सेवन कीजिए। इससे बालों की ग्रोथ बेहतर होती है, पोषण बेहतर मिलता है और बाल काले हो जाते हैं। अगर आपके बाल सफ़ेद असमय हो रहे हैं तो, अगर पचास की उम्र के बाद हो रहे हैं तब तो वो नेचुरली हो रहे हैं, धीरे धीरे होंगे ही, लेकिन फिर भी जो इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं उनके बाल जल्दी सफ़ेद होते ही नहीं हैं। अब बात करते हैं अगली औषधि के संबंध में। अदरक और शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं। अदरक को कद्दूकस कर लीजिए, शहद के साथ इसके बाद मिला लीजिए। इसे बालों पर कम से कम सप्ताह में दो बार नियमित रूप से लगाइए, बालों का सफ़ेद होना इससे कम हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास ये भी नहीं है तो दही और टमाटर के साथ नींबू का रस और नीलगिरी का प्रयोग कर लीजिए। दही के साथ टमाटर को पीस लीजिए, उसमें थोड़ा सा नींबू का रस और नीलगिरी का तेल मिलाइए। इससे सिर की मालिश सप्ताह में दो बार कीजिए। आप बालों की जड़ों में उंगलियों के टो से लगाइए और हल्के हल्के हाथों से मालिश कीजिए। बाल लंबी उम्र तक आपके काले और घने बने रहेंगे। अगर ये भी नहीं है तो नारियल तेल और जैतून का तेल ले लीजिए। आधा कप नारियल तेल या फिर जैतून के तेल को हल्का गर्म कीजिए, इसमें चार ग्राम कपूर मिला करके इस तेल से मालिश कीजिए। इसकी मालिश सप्ताह में आपको एक बार ज़रूर करनी है। कुछ ही समय में रूसी तो आपके बालों से खत्म हो जाएगी और आपके बाल नेचुरली काले होने लगेंगे, बालों की ड्राइनेस खत्म हो जाएगी। अगर ये भी नहीं है तो आंवले का पाउडर लीजिए और नींबू का रस लीजिए। आंवले के पाउडर में नींबू का रस मिला दीजिए अच्छे से, उसे नियमित रूप से लगाइए। शैम्पू के बाद आंवला पाउडर पानी में घोल करके लगा लीजिए, इससे बाल लंबे होंगे, साथ ही साथ इनकी कंडीशनिंग भी हो जाएगी और बाल काले भी होंगे। आंवला किसी भी रूप में आप लें, चाहे आप बालों में लगाएं, चाहे फेस पर लगाएं या इसका सेवन करें, हर रूप में आपके लिए ये लाभकारी औषधि है, इसका प्रयोग जरूर करना चाहिए। अगर ये भी नहीं है तो तिल का तेल, जी हाँ, जाड़े यानी कि ठंड के दिनों में तिल अत्यधिक सेवन किया जाता है और ज़रूर करना चाहिए। तिल का तेल भी बालों में लगाने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है, बाल जल्दी गिरते नहीं हैं। इसके अलावा अगर ये भी नहीं है तो काली मिर्च, दही और नींबू के रस का प्रयोग कर लीजिए। आधा कप दही में चुटकी भर काली मिर्च मिलाइए और चम्मच भर नींबू का रस मिला करके बालों में लगाइए। पंद्रह मिनट बाद आपको बालों को धोना है। जब बाल में ये औषधियाँ सूख जाएं इसके बाद हल्के हाथों से धोना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, धीरे धीरे धो करके निकालना है। इससे बाल सफ़ेद नहीं होंगे और सफ़ेद हुए बाल भी काले होने लगेंगे। इसके अलावा एक और तरीका जान लीजिए, कारगर चमत्कारी पेस्ट तैयार करना है आपको। कैसे करना है, एक कटोरी मेहंदी पाउडर लेना है, उसमें दो चम्मच यानी कि दो बड़े चम्मच चाय का पानी लेना है आपको, दो चम्मच आंवला पाउडर, एक चम्मच नींबू का रस, दो चम्मच दही, शिकाकाई रीठा पाउडर लेना होगा आपको। इसके अलावा एक आप इसमें चाहें तो ले सकते हैं नारियल ऑयल एक चम्मच या आधा चम्मच की मात्रा में, और थोड़ा सा कत्था ले लीजिए। यह सारी चीज़ें लोहे की कढ़ाई में डाल करके पेस्ट बनाइए अच्छे से, रात को भिगो दीजिए। इसे सुबह बालों में लगाइए, फिर दो घंटे बाद धो लीजिए बालों को। इससे बाल बिना किसी नुकसान के काले होंगे और लंबे होंगे। जिनके बाल नहीं बढ़ रहे हैं, जिन माताओं बहनों के बाल नहीं लंबे हो रहे हैं, छोटे रह रहे हैं, वो ये प्रयोग करें तो उनके बाल लंबे और घने हो जाएंगे। ऐसा महीने में कम से कम एक बार जरूर कर लेना चाहिए, पूर्ण पोषण मिल जाता है। जैसे आप फास्ट रख करके बॉडी को डिटॉक्स करते हैं, ठीक वैसे ही इन प्रयोगों से बाल आपके हमेशा के लिए स्वस्थ हो जाते हैं। तो महीने में ये प्रयोग एक बार जरूर कर लीजिए। इसके अलावा हमने आपको बताया कुछ छोटे-छोटे उपाय, उनका भी ख्याल रखिए। इससे आप अपने बालों को आजीवन गिरने से बचा सकेंगे, साथ ही साथ स्वस्थ रख सकेंगे। तो ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।